Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हमारा ब्रह्मांड कितना बड़ा है। तो आइए जानते हैं। जहाँ तक हमारी science पहुँची है वहाँ तक हमें पता चला है कि ब्रह्मांड तिरानवे अरब प्रकाश वर्ष चौड़ा है। प्रकाश वर्ष वो पैमाना है जिससे हम लंबी दूरियां नापते हैं। प्रकाश की रफ्तार बहुत तेज़ होती है, वो एक सेकंड में करीब दो लाख किलोमीटर की दूरी तय कर लेता है। तो एक साल में प्रकाश जितनी दूरी तय करता है उसे पैमाना बनाकर दूसरी और किसी भी अगर आप देखें तो दूरी को प्रकाश वर्ष में नापते हैं। इतनी लंबी दूरी को किलोमीटर या मील में बताना बेहद मुश्किल होता है, इसीलिए प्रकाश वर्ष का पैमाना बनाया गया है। हम जिस धरती पर रहते हैं वो सौर मंडल का हिस्सा है। सौर मंडल में नौ ग्रह होते हैं जो सूरज का चक्कर लगाते हैं। सूरज एक तारा है जो हमारी आकाशगंगा मिल्की वे का हिस्सा है। आकाशगंगा बहुत सारे तारे और उनका चक्कर लगाने वाले ग्रह, उल्कापिंडों और धूमकेतुओं को मिलाकर बनती है। ब्रह्मांड में हमारी मिल्की वे आकाशगंगा जैसी बहुत सी आकाशगंगाएं हैं। ये कितनी है, इनका आकार कैसा है, इनके बारे में बरसों से वैज्ञानिक कोई ठोस अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि मिल्की वे आकाशगंगा करीब तीन लाख प्रकाश वर्ष चौड़ी है। वहीं कुछ वैज्ञानिक कहते हैं कि आकाशगंगा इतनी बड़ी नहीं है। ब्रह्मांड में इसके जैसी कई आकाशगंगाएं हैं जिनकी दूरी नापकर भी हम ब्रह्मांड के सही आकार का पता नहीं लगा सकते हैं। कुछ वैज्ञानिकों का कहना था कि हमारी आकाशगंगा सिर्फ तीस हज़ार प्रकाश वर्ष बड़ी है। वैसे ये बहस काफ़ी पुरानी हो चुकी है। आज वैज्ञानिक वैज्ञानिकों के बीच इस बात की एक राय है कि हमारी आकाशगंगा एक लाख से डेढ़ लाख प्रकाश वर्ष चौड़ी है। ब्रह्मांड तो इससे ना जाने कितना गुना बड़ा है। ताज़ा अनुमान कहते हैं कि हमारा ब्रह्मांड तिरानवे अरब प्रकाश वर्ष बड़ा है और ये तेज़ी से फैल रहा है। इतने बड़े ब्रह्मांड में हमारी धरती कुछ वैसी ही है जैसे कि प्रशांत महासागर में पानी की एक बूंद। सवाल यह है कि हम इतनी दूरी को नापते कैसे हैं। इसके लिए वैज्ञानिकों ने कई तकनीकें ढूंढ निकाली हैं। एक तो वो ग्रहों और सितारों से दूरी को रेडियो तरंगों की मदद से नापते हैं। इसे कॉस्मिक डिटेक्शन कहते हैं। इसके लिए दूसरे ग्रहों और तारों तक रेडियो तरंगें भेजी जाती हैं। वो आने जाने में जितना वक्त लेती हैं उससे उन ग्रहों या तारों की दूरी का अंदाज़ा लगाया जाता है।
इससे अगर आप एक चीज़ देखें तो इसके अलावा दूरबीनों का भी इस्तेमाल किया जाता है ब्रह्मांड की लंबाई और चौड़ाई नापने के लिए। जब धरती पे से सबसे दूर जो सितारा है उसकी रोशनी पृथ्वी पर पहुँचने में अरबों साल लग जाते हैं, तब तक ब्रह्मांड और फैल चुका होता है। NASA के वैज्ञानिकों के द्वारा अगर वह अगर हम NASA के वैज्ञानिकों की बात सुने तो वह कुछ इस तरह समझाते हैं कि आप एक गुब्बारे में कुछ बिंदु बना लें, फिर इसमें हवा भरकर फुलाएं। हमारा ब्रह्मांड कुछ वैसे ही फैल रहा है और जो निशान आपने बनाए हैं वो हमारी मिल्की वे जैसी आकाश गंगाएं हैं, जिनके बीच दूरी बढ़ती ही जा रही है। वैज्ञानिकों की पड़ताल के मुताबिक धरती से जो सबसे दूर सितारा है वो करीब चौदह अरब साल पुराना है, यानी उसकी रोशनी को धरती तक पहुँचने में इतना वक्त लगा कि इस वक्त ब्रह्मांड और फैल चुका है। तो इस आधार पर वैज्ञानिक कहते हैं कि आज वो तारा धरती से करीब छियालीस दशमलव पाँच प्रकाश वर्ष दूर है। इस हिसाब से ब्रह्मांड आज तिरानवे अरब प्रकाश वर्ष चौड़ा हो चुका है। अब इस दूरी पर भी बहुत से किंतु परंतु हैं, लेकिन इस मोटे मोटे अंदाजे के आधार पर भी ब्रह्मांड के बारे में सोचने से हमारी आँखें खुली की खुली रह जाती हैं। हमें अपने छोटे होने का शिद्दत से एहसास होने लगता है और जितना हमारे साइंटिस्टों ने देखा है उतना ही ब्रह्मांड के बारे में पता चला है, क्योंकि ब्रह्मांड तो अनंत है। अभी के लिए बस इतना ही। और ज़्यादा जानकारी के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, Gyan Mantra Home Remedies. धन्यवाद।